अस्सलाम गाइस, मैं हूं मोहसिन सबूर और आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूं। आज की वीडियो है फ़ोन जावा की ब्रीडिंग के ऊपर कि आप फ़ोन जावा को ब्रीड करने के बाद कैसे माहाना इनकम जनरेट कर सकते हैं। फ़ोन जावा आजकल जो है वो एक हॉट बर्ड है और बड़ी रेयर म्यूटेशन इस टाइम हुई हुई है। इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है और सप्लाई कम है, जिसकी वजह से आजकल इसका रेट काफ़ी अच्छा हुआ हुआ है। तो गाइस, आपको यही मैं एडवाइस करूँगा कि आप फ़ोन जावा को एटलीस्ट अपने सेटअप में ऐड करें और कुछ माहाना इनकम को जनरेट करें। लेकिन आ, ये जो फिजिबिलिटी स्टडी आपके सामने पेश करूँगा कुछ देर बाद, उस फिजिबिलिटी स्टडी में कुछ आइडियल बातों को बताया गया है, जिस तरह एनवायरनमेंट है, जिस तरह आपका आ, आपका क्लच एक जो है वो फोर जो फाइव क्लच आप एक साल में कर सकते हैं एक पेड़ से, और उससे फोर चिक्स आप हासिल कर सकते हैं। लेकिन आप इन तमाम आइडियल कंडीशंस को उस वक्त ही मीट कर सकेंगे जब तक आपको एक्सपीरियंस ना हो। आपको अगर ऑलरेडी स्मॉल सेटअप का एक्सपीरियंस है, अगर आपने ऑलरेडी स्मॉल सेटअप में जिस तरह ज़ेबरा फिंच को आपने ब्रीड करवाया हुआ है, बजरीगर को ब्रीड करवाया हुआ है, आपने सस्ती म्यूटेशन लव बर्ड को ब्रीड करवाया हुआ है, तो आपको आपको इसका एक्सपीरियंस होगा थोड़ा सा। तो आप अगर एक्सपीरियंस होल्डर बन रहे हैं तो फिर आप इस सेटअप को रन कर सकते हैं। इस ब्रीड से आसानी के साथ पचास हज़ार, साठ हज़ार से एक लाख रुपए अर्न कर सकते हैं। ये फिजिबिलिटी स्टडी टेन पेयर्स के ऊपर है, ठीक है, और आप टेन पेयर से जो है आसानी से जो है पैसे अर्न कर लेंगे। लेकिन आपको इस बात का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि आपको ऑलरेडी इस चीज़ का एक्सपीरियंस हो। अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको मैं कभी एडवाइस नहीं करूँगा कि आप फ़ोन जावा को लगाएं इस वक्त, क्योंकि आपको जो है वो नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो गाइस, अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आप फ़ोन जावा को ब्रीड करवा सकते हैं। और फ़ोन जावा को ब्रीड करवाने का सबसे ज़्यादा बेनिफिट ये है कि ये जावा जो है वो कॉलोनी में बहुत अच्छा ब्रीड करता है। और कॉलोनी में ब्रीड करने का फ़ायदा ये होता है कि आपकी एफर्ट जो है, आपका टाइम जो है वो कम से कम लगता है। आप अगर जॉब होल्डर बंदे हैं तो आप पार्ट टाइम इस काम को शुरू कर सकते हैं। सुबह के टाइम आप एक घंटा दे दें, देन आप जॉब पे जा सकते हैं, और जॉब से आने के बाद आप एक घंटा दे दें, उसके उसकी वजह से आप जो है आपका टाइम जो है वो काफ़ी सेव हो जाता है। तो ये एक अच्छा बर्ड है। नंबर टू, इसकी ब्रीड बहुत अच्छी आती है, आसानी के साथ ब्रीड कर लेता है। अगर आप उसको एनवायरनमेंट और कंडीशंस अच्छी दें तो ये ब्रीड अच्छी करता है। नंबर थ्री, ये पूरा साल ब्रीड कर रहा होता है, तो इसकी वजह से आपका हर मंथ कुछ ना कुछ इनकम जनरेट होती रहती है। आइडल कंडीशन पे आप इन टेन पेड से एक लाख रुपए पर मंथ जनरेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आइडल कंडीशन नहीं भी है तो आप आसानी से पचास, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार अर्न कर लेंगे। और आजकल के टाइम के ऊपर जहाँ पे जो है वो बीस पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार की नौकरी मिलती है, तो पचास हज़ार अगर पार्ट टाइम अर्न कर रहे हैं आप या साठ हज़ार अर्न कर रहे हैं तो I think so it's very great for you. तो आप जो है इससे आपको एक्सपीरियंस भी आना शुरू हो जाएगा और इसके अलावा आपको पार्ट टाइम जो है वो इनकम भी आना शुरू हो जाएगी। तो गाइस हम वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो में एक्सेल शीट जो दी गई है उस एक्सेल शीट को मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप चाहते हैं एक्सेल शीट आपको मिल जाए तो मैं आपको कमेंट सेक्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर या अपना ईमेल आईडी लिख दें, मैं आपको एक्सेल शीट प्रोवाइड कर दूंगा और उस एक्सेल शीट को अपने लिहाज से आप मोल्ड कर सकते हैं। अपने लिहाज से आप अगर कुछ कंडीशंस के लिहाज से या अपना पेड़ ज़्यादा है या पेड़ कम है या आपने कुछ और कंडीशंस ऐड करनी है उसमें, तो आप उसके लिहाज से अपनी उस शीट को मोल्ड कर सकते हैं। तो गाइस हम वीडियो शुरू करते हैं और let's see what happens. Thank you so much.
Guys, ये feasibility study ten pairs fawn Java के साथ है। सबसे पहले हम कैपिटल कॉस्ट देखते हैं। कैपिटल कॉस्ट जो आएगी टेन पेयर्स की, हमें टेन पेयर्स परचेज़ करने पड़ेंगे एक लाख साठ हज़ार रुपये के। आजकल जो चिक का रेट चल रहा है वो चल रहा है आठ हज़ार रुपये पर चिक। तो चूँकि ट्वेंटी चिक्स होंगे, ट्वेंटी मल्टीप्लाइड बाई एट थाउजेंड, तो तकरीबन एक लाख साठ हज़ार रुपये का आपका ये एक्सपेंस आएगा। इस तरह फ़ोन जावा बहुत अच्छी ब्रीड करता है कॉलोनी के अंदर, तो आपको एक कॉलोनी केज भी बनाना पड़ेगा और कॉलोनी केज तकरीबन पंद्रह हज़ार रुपये का पड़ेगा। दस पेयर्स के लिए आपको तेरह नेस्टिंग बॉक्सेस लगाने पड़ेंगे, क्योंकि आपको पेड़ से ज़्यादा नेस्टिंग बॉक्सेस लगाने पड़ते हैं, इसलिए आपको तेरह नेस्टिंग बॉक्सेस तकरीबन छः हज़ार पाँच सौ रुपये के पड़ जाएंगे। इसके अलावा फीडिंग यूटेंसिल्स आपको लेने पड़ेंगे पाँच, जो तकरीबन एक हज़ार रुपये उनकी कॉस्ट आएगी। तो ये आपकी टोटल कैपिटल कॉस्ट है जो तकरीबन एक लाख बयासी हज़ार पाँच सौ बनती है। अब आते हैं पर मंथ कॉस्ट की तरफ। पर मंथ जो सीडिंग कॉस्ट आएगी वो तकरीबन दो हज़ार रुपये आएगी। दस पेयर्स के लिए दो हज़ार रुपये के सीड्स बहुत ज़्यादा हैं, सो आप आसानी के साथ इसको परचेज़ कर सकते हो। इसके अलावा सॉफ्ट फूड आपको तकरीबन पंद्रह सौ रुपये का पड़ेगा। मेडिकेशन के ऊपर आपके पंद्रह सौ रुपये आएंगे। मेडिकेशन में आपके विटामिन कैल्शियम भी आ जाएंगे और आपकी आ, कोई बीमारी के मेडिसिन हैं वो भी आ जाएंगे, तो वो तकरीबन पंद्रह सौ रुपये कॉस्ट करेंगे आपको। इस तरह इलेक्ट्रिसिटी और हीटर का जो एक्सपेंस है वो तकरीबन तीन हज़ार रुपये का पड़ेगा आपको। इस तरह आपकी मंथली जो एक्सपेंस है वो तकरीबन आठ हज़ार रुपये आपको आएगा। और जो साल का एक्सपेंस है एट थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाई ट्वेल्व, तो तकरीबन छियानवे हज़ार रुपये आपका पर मंथ जो पर ईयर जो है वो कॉस्ट आएगी। अब आते हैं चिक्स के ऊपर। एक पेयर आप एक पेयर से आसानी के साथ पांच क्लच ले सकते हैं, जिनसे आपको ट्वेंटी चिक्स आएंगे और ट्वेंटी चिक्स की जो आ, आप उस वक्त सेवेंटी फाइव हंड्रेड पर चिक के हिसाब से भी सेल करें तो आप आसानी के साथ एक लाख पचास हज़ार रुपये के चिक्स बीस के बीस सेल कर देंगे। एक पेड़ से अगर आप एक पेड़ से आप बीस चिक्स ले रहे हैं तो वो एक लाख पचास हज़ार रुपये के पड़ेंगे। इस तरह चूँकि आपके टेन पेड़्स लगाए हुए थे आपने, तो टेन पेड़ से आप हंड्रेड चिक्स लेंगे जो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के सेल होंगे। अब आते हैं प्रॉफिट की तरफ।
आपकी टोटल अर्निंग एक साल में जो होगी वो पंद्रह लाख रुपए के राउंड होगी, ठीक है। आपकी capital investment plus per month expense अगर मिलाएं तो बनेगा दो लाख अठहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। और अगर आप टोटल अर्निंग को माइनस कर दें कैपिटल कॉस्ट, कैपिटल इन्वेस्टमेंट से और पर मंथ एक्सपेंस से, तो तकरीबन आपको बारह लाख रुपए के करीब पर ईयर प्रॉफिट होगा। और बारह लाख को अगर डिवाइड कर दें आप ट्वेल्व के साथ तो तकरीबन आपको पर मंथ जो प्रॉफिट हो रहा होगा वो एक लाख रुपये राउंड होगा। अच्छा गाइस, यहाँ पे ये बात बता दूँ मैं कि ये एक लाख रुपये प्रॉफिट आप विदाउट फोस्टरिंग ले रहे हो, ठीक है। आप एक साल में एक पेड़ से पाँच क्लच ले रहे हो। अगर आप फोस्टरिंग करवाते हैं तो आप एक पेड़ से सात से आठ क्लच भी ले सकते हैं, ठीक है, जिससे आपको प्रॉफिट भी उसके हिसाब से बढ़ना शुरू हो जाएगा। इट ऑल डिपेंड्स अपॉन कि आप किस तरह मैनेज करते हैं।